सो हे गाइस, स्वागत आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे भी Indian railway finance corporation limited और साथ में डिस्कस करेंगे Rail Vikas Nigam लिमिटेड। आप लोग देखोगे भी IRCON है, Rvnl है, इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन तीन तीन साढ़े तीन तीन परसेंट के आसपास फिसले हैं और पूरा मार्केट ही हमें क्रैश पर दिखाई दिया। और दोपहर की वीडियो में मैंने आपको बताया भी था कि इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन है, Rvnl है, इनमें गिरावट बन रही है, कोई दिक्कत नहीं। भी स्टॉक अपने बावन वीक हाई से आप लोग देखोगे एक अच्छी खासी करेक्शन के ऊपर है, ठीक है। और इस स्टॉक के अंदर तो आपको पता भी होगा अभी ओएफएस भी आना है, ऑफर फॉर सेल भी आना है, लेकिन उसकी डेट वगैरह अब तक अनाउंस नहीं हुई है कि कहीं आपको लगे भी कंपनी कल लेकर आ जाएगी परसों भी, जैसी डेट होगी अनाउंस वो आपको बता देंगे। लेकिन उसको लेकर परेशान नहीं होना कि ओएफएस के अंदर शेयर टूट गया है, तो शेयर टूटेगा ना वो रिकवरी भी ले लेगा, ठीक है। तो एज ए लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपकी इन दोनों शेयरों के अंदर होल्डिंग है, इरकॉन इंटरनेशनल है उसके अंदर होल्डिंग है, या फिर जो IRCTC उसके अंदर होल्डिंग है, तो घबराना नहीं है भाई। अभी के टाइम जो मार्केट है ना वो चौतरफा से घिरा हुआ है, ठीक है। मार्केट में करेक्शन के संकेत आ रहे हैं चौतरफा। आप लोग देखोगे मार्केट के ऊपर जो ना अभी बहुत तगड़ा इफेक्ट आ सकता है। आप लोग देखो ग्लोबल मार्केट का सबसे तगड़ा इफेक्ट, दूसरी तरफ एफ आई जो है वो यहाँ पर जो ना अभी अपना स्टेक जो भी अपना हिस्सेदारी वो बेच कर निकल रही हैं, अपना जो भी है प्रॉफिट्स ले रहे हैं। उसके बाद आप लोग देखोगे म्यूचुअल फंड्स के ऊपर जो सेबी है वो शिकंजा कस रही है कि जो स्मॉल कैप है, मिड कैप है, उन उन इन्वेस्टर्स को जो है थोड़ा सा संभाल के रखिए। उसके बाद आप लोग देखोगे भी ग्लोबल मार्केट का भारी जो ना भी दबाव आ रहा है मार्केट के ऊपर, इंडियन मार्केट मार्केट के ऊपर। उसके बाद ओवर वैल्यूएशन के ऊपर भी सवाल उठे हैं। साथ के साथ आप लोग देखोगे भी जो अमेरिका के अंदर फेड रेट है उसको फिर आगे के लिए सरकार दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग देखो मार्केट के ऊपर इफेक्ट डालेगी, ठीक है। मार्केट के अंदर एक करेक्शन की संभावना बनी हुई है, ऊपर से इलेक्शन भी आ रहे हैं भाई। अगर जो करंट गवर्नमेंट है, ठीक है, अभी टाइम जो गवर्नमेंट है, अगर फिर से यही गवर्नमेंट आती है इंडिया के अंदर, तो आप लोग देखोगे मार्केट यहाँ से एक ज़बरदस्त बुलिश मोड पर आएगा। और लॉन्ग टर्म वाले जो ना अभी बैठे रहो, अगर लॉस हुआ है इन शेयरों के अंदर, अच्छी कंपनियों के अंदर आपने पैसा लगाया है, नुकसान हुआ है, तो पैनिक नहीं होना है मेरे भाइयों, बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। पैनिक तो वो होंगे जो एक्सपायरी के लिए खरीदारी कर रहे हैं, कॉल पुट उठा रहे हैं, ठीक है, उन्हें डरना चाहिए भाई। एक तारीख ऐसी है कि जिस दिन हमारा सब कुछ जीरो हो जाएगा, डर तो उनको लगना चाहिए। हम तो इन्वेस्टर हैं भाई, कोई दिक्कत नहीं है। आज स्टॉक खरीदा है हमने एक सौ सैंतालीस के भाव में, अगर एक सौ बीस आएगा एक महीने होल्ड कर लेंगे, दो तीन चार पाँच रख लेंगे, क्या दिक्कत है। तो ये अपने दिमाग में बैठा लो, एक्सपायरी नहीं है इनकी भी, आज अगर इस भाव में तो कल को जीरो हो जाएंगे, ऐसा अपने दिमाग से निकाल दो ख्याल। इसलिए मैं बोल रहा हूँ भाई, जो इन्वेस्टर हैं वो थोड़े से जो ना अभी लॉन्ग टर्म विजन के ऊपर अपना जो जो कुछ भी है वो उसके ऊपर चला जाए, कन्वर्ट हो जाए। और जो रही बात शॉर्ट टर्म वाले वो भी लॉन्ग टर्म में आ जाए। अभी के तो एक साल के लिए होल्ड करके रखिए, पैसा निकालोगे यहाँ से नुकसान में कोई बेनिफिट नहीं है। आने वाला एक साल जो होगा वो ऐसा तो नहीं है बस मार्केट अब यहीं से बस नीचे ही जाएगा। ऐसा तो कोरोना काल में भी नहीं हुआ था भाई कि मार्केट बस जहाँ से टूटा फिर वहीं से नीचे नीचे गया, उसके बाद तो ऊपर आया ही नहीं है। तो इसी प्रकार आज यहाँ पर मार्केट टूट रहा है, थोड़ा बहुत और टूटेगा, थोड़ा फॉल आएगा मार्केट में, क्रैश आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आज नहीं तो कल, एक साल बाद, छः महीने बाद मार्केट फिर से रिकवरी पर आएगा और ये शेयर फिर से रिकवरी पर आएंगे, उसी भाव में आ जाएंगे। तो इसलिए जैसे हैं वैसे स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में रखिए, चाहे चार परसेंट की गिरावट आए, चाहे तीन की, दस की, बीस की, पच्चीस की। वैसे भी बीस बीस पच्चीस पच्चीस परसेंट तो स्टॉक ये टूट चुके हैं, तो इतनी और गिरावट बनेगी तो नीचे के भाव से खरीदारी करने का मज़ा है। और गिरावट में खरीदते हैं न कि तेज़ी में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी भाई, वीडियो पसंद है लाइक कीजिए। और रही बात कल के लेवल वगैरह, चलिए एक बार देख लेते हैं चार्ट इनका। देखो वैसे तो चार्ट एनालिसिस करने का कोई बेनिफिट नहीं है अभी के टाइम, क्यों नहीं है? क्योंकि सारा का सारा जो मूड माहौल है वो मार्केट के ऊपर डिपेंड करेगा भाई, ठीक है। मार्केट कैसा बिहेव करती है, तेजी वाला, मंदी वाला, तो उसी प्रकार से इन शेयरों के ऊपर भी इफेक्ट आएगा। तो यहाँ पर जो सपोर्ट वगैरह लेने थे जिनको इस लेवल के आसपास जिनकी होल्डिंग थी इस इस रेंज के अंदर, ठीक है, तो उनके लिए मैंने एक सौ अड़तालीस रुपये पिचहत्तर पैसे का नीचे में सपोर्ट बोला था, तो वो इस सपोर्ट के साथ काम कर सकते थे। लेकिन जो हाई प्राइस से बैठे हुए हैं उनके लिए लेवल नहीं था, जिन्होंने नीचे के भाव से खरीदा वो प्रॉफिट प्रोटेक्ट कर सकते थे इस इस प्राइस रेंज में। तो बस यही थी भी इस शेयर को लेकर, और कुछ भी नहीं। नीचे में एक सौ सत्ताईस का सपोर्ट है। नेक्स्ट देखते भी अगर आते हैं इस रेंज में तो नीचे के भाव से और खरीदारी करेंगे, बस यही कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास कुछ और है भी नहीं अभी करने को, ठीक है। तो चलिए सेकंड स्टॉक देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखो सेकंड स्टॉक में भी सेम कंडीशन बनी हुई है, लेकिन यहाँ पर जो सपोर्ट के ऊपर काम कर रहा है ना जो कोई भी है, तो उसे I think ये जो कैंडल है ना भाई, ये वाली जो कैंडल है, यहाँ पर आप लोग देखोगे, यहाँ पर आप लोग देखोगे रिकवरी बन सकती है। तो ये जो रेंज है यहाँ से 253, ठीक है, तो ये लेवल अभी ये उनके लिए है जिन्होंने इस रेंज में स्टॉक को खरीदा है, ठीक है, इस रेंज में स्टॉक को खरीदा, ये उन्हीं के लिए सिर्फ और सिर्फ, ये उनके लिए नहीं है जो हाई प्राइस से स्टॉक को ले लिया है या फिर नीचे के भाव से जिन्होंने खरीदा वो प्रॉफिट प्रोटेक्ट कर सकते हैं इस प्राइस रेंज में, ठीक है, इस लेवल के ऊपर एक सौ तिरपन रुपये नब्बे पैसे का है ना, एक सौ चौवन रुपये के आसपास के इस लेवल के ऊपर। तो ये बस उन्हीं के लिए है, नहीं कि सभी के लिए लेवल लागू होंगे। तो जो भाई मेरे की तरह लॉन्ग टर्म के लिए खरीदारी कर रहा है, प्रत्येक आठ दस परसेंट की गिरावट में, पाँच परसेंट की गिरावट में जो आपसे हो, पाँच शेयर, चार शेयर, दो शेयर, तीन शेयर, दस शेयर अपने पोर्टफोलियो में खरीदारी करते रहिए। बस यही स्ट्रेटेजी और कुछ भी नहीं है। Thank you for watching the video.